Hey guys, how are you all? तो आज की इस वीडियो में एक इम्पोर्टेंट टॉपिक को हम डिस्कस करने वाले हैं, जो कि एक स्टेप भी है एक सिविल सूट का, यानी कि appearance and non appearance of the parties, यानी कि तो ये जो प्रोविजंस हैं कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर के, वो एक जनरल प्रिंसिपल के ऊपर बेस्ड है। प्रिंसिपल क्या है कि जहाँ तक पॉसिबल हो सके ऐसी कोई भी प्रोसीडिंग है जो कोर्ट ऑफ लॉ में कंडक्ट नहीं करनी चाहिए, जो कि एक किसी भी पार्टी को उसकी एब्सेंस में डेट्रीमेंट करती हो, उसको हानि पहुंचा रही है, ऐसी कोई भी प्रोसीडिंग है वो कोर्ट ऑफ लॉ में कंडक्ट नहीं होनी चाहिए। और ये जो प्रोविजन है वो हमारे order 9 में प्रोवाइड किए गए हैं। order 9 है वो Parties की Appearance के रिगार्डिंग एंड उनके consequences जब वो Parties अपीयर नहीं होती, यानी कि उनके Non-appearance के consequences क्या हैं उनके रिगार्डिंग है जो प्रोविजन प्रोवाइड करती है। और इसमें उनकी जो रेमेडीज़ हैं, यानी कि अगर सूट Non-appearance की वजह से कोई डिसमिस हो गया है या एक्सपार्टी हो गया है तो उसकी रेमेडीज़ के रिगार्डिंग प्रोविजंस भी इसी ऑर्डर के अंदर प्रोवाइड किए गए हैं। तो चलिए इन सभी टॉपिक्स को हम डिटेल में विद डायग्राम्स पीपीटी फॉर्मेट के अंदर देखते हैं क्या कहता है CPC का order 9। तो जैसे कि हमने civil stages of a civil code की जो वीडियो थी उसमें देखा था कि किस तरह से एक सूट है वो फाइल होता है, किस तरह से वो आगे चलता है, तो उसी के अंदर इस स्टेज पर पहुंचने से पहले एक स्टेज आती है समनिंग की, जहां पर Parties को सम्मन किया जाता है कि वो डेट फिक्स डेट के अंदर जो कि सम्मन्स के अंदर फिक्स की गई है उस दिन इन पर्सन या बाय their pleader, pleaders के थ्रू अपीयर हो इन द कोर्ट। तो जब सम्मन्स के अंदर जो डेट फिक्स होती है उस दिन दोनों Parties हैं वो अपीयर होती हैं। और यहाँ पर जो रूल 1 है वो इसके बारे में कहता है, लेकिन यहाँ पर रूल 12 क्या कहता है कि जहाँ पर एक प्लेंटिफ या एक डिफेंडेंट जिसको ऑर्डर किया गया है इन पर्सन अपीयर होने के लिए और वो अपीयर नहीं होता और एक सफिशिएंट कॉज उसकी Non-appearance के लिए शो नहीं करता, तो उस केस के अंदर कोर्ट है जो उस सूट को डिसमिस कर सकती है अगर वह प्लेंटिफ है। यानी कि अगर प्लेंटिफ नहीं अपीयर होता तो वहां पर उस सूट को डिसमिस कर सकती है और प्रोसीड कर सकती है एक्स पार्टी अगर वो डिफेंडेंट है, यानी कि अगर वो डिफेंडेंट नहीं आता, Non-appearance किसकी है, डिफेंडेंट की, तो उस केस में एक्स पार्टी की प्रोसीडिंग कर सकती है। एक्स पार्टी डिटेल जो प्रोविजंस हैं वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, इसी में अभी Appearance के रिगार्डिंग ही डिस्कस करने वाले हैं। अब सेकंड उसके बाद में बात आती है रूल 3 की, जिसमें क्या कहा गया है कि जहां पर नाइदर पार्टी अपीयर्स, यानी कि दोनों पार्टी ही उस फिक्स डेट के ऊपर नहीं आई, तो उस, उस टाइम के लिए क्या प्रोविजन है CPC में, उस टाइम कोर्ट किस तरह से प्रोसीड करेगी उस सूट के साथ में। तो वहाँ पर क्या कहा गया है कि जहाँ पर कोई भी पार्टी, चाहे वो डिफेंडेंट है चाहे वो प्लेंटिफ है, वो नहीं आता और सूट है वो यहाँ पर हियरिंग के लिए कॉल आउट किया गया है, तो कोर्ट उसे डिसमिस कर सकती है। ये order 9 rule 3 कहता है।
लेकिन वहीं पर रूल फोर क्या कहता है कि ये जो डिसमिसल है वो एक फ्रेश सूट को उसी सेम काज ऑफ एक्शन के ऊपर फाइल करने से बार नहीं करता। ये जो डिसमिसल का ऑर्डर है, यानी कि वो रूल फोर के अकॉर्डिंग यहाँ पर एक फ्रेश सूट उसी सेम काज ऑफ एक्शन के रिस्पेक्ट में फाइल किया जा सकता है। और प्लेंटिफ है वो यहाँ पर इस डिसमिसल के जो ऑर्डर है उसको सेटिंग असाइड करने के लिए, set aside करने के लिए अप्लाई भी कर सकता है कोर्ट में, और वहाँ पर उसको सफिशिएंट काज शो करने पड़ेंगे उसकी Non-appearance के लिए, और कोर्ट को सेटिस्फाई करना पड़ेगा कि वो क्यों उस दिन नहीं आ सका। और अगर वहाँ पर अगर कोर्ट को ये लगता है, अगर कोर्ट सेटिस्फाई होती है कि रियल में वहाँ पर एक सफिशिएंट कॉज था उसकी Non-appearance के लिए, तो वहाँ पर उस डिसमिसल के जो ऑर्डर हैं उसको set aside कर सकती है एंड एक फर्दर प्रोसीडिंग के लिए एक डेट है या एक डे फिक्स कर सकती है कोर्ट। अब नेक्स्ट प्रोविजन क्या आते हैं? नेक्स्ट प्रोविजन आते हैं जहां पर प्लेंटिफ अपीयर होता है, ओनली प्लेंटिफ, यानी कि डिफेंडेंट अपीयर नहीं हो रहा, तो उस केस में प्रोविजन कौन कौन से हैं? Rule six and rule ten of the order nine provide किए गए हैं। उनमें क्या कहा गया है कि जहां पर प्लेंटिफ अपीयर होता है और डिफेंडेंट नहीं आता, तो यहाँ पर प्लेंटिफ को प्रूव करना पड़ेगा service of summons on a defendant. और अगर service of summons is proved हो जाती है तो वहाँ पर कोर्ट है वो एक्स पार्टी के लिए अगेंस्ट द डिफेंडेंट प्रोसीड कर सकती है और प्लेंटिफ के फेवर में एक डिग्री है वो पास कर सकती है अगर प्लेंटिफ अपना केस प्रूव कर दे तो। ये रूल सिक्स में प्रोवाइड किया गया है और ये प्रोविजन है कन्फाइंड है कहाँ तक? ओनली फर्स्ट हियरिंग तक, एंड अपर से अप्लाई नहीं होता सब्सिक्वेंट हियरिंग के ऊपर, यानी कि बाद वाली हियरिंग के ऊपर ये अपने आप अप्लाई नहीं होता। ये ओनली कहाँ तक है? कन्फाइंड फर्स्ट हियरिंग तक। ये एक case Sangam Ram Singh versus election tribunal A I R nineteen fifty five में हेल्ड किया गया है। और वहीं पर जो रूल टेन है वो क्या कहता है कि जहां पर दो या दो से ज़्यादा प्लेंटिफ्स हैं एंड उनमें से एक या एक से ज़्यादा, वन या वन और मोर ऑफ देम, उनमें से कोई अपीयर हो जाता है एंड जो अदर अपीयर नहीं होते, तो वहाँ पर कोर्ट है वो परमिट कर सकती है कि जो शूट है टू प्रोसीड हो as if all plaintiff had appeared, जैसे कि सभी के सभी प्लेंटिफ आए हुए हैं, इस तरह से उसको आगे फर्दर प्रोसीड किया जाए। और make such order as it think fit, और ऐसा कोई भी ऑर्डर कर सकती है कोर्ट जो कि उसे फिट लगता हो। तो ये बात थी जहां पर प्लेंटिफ अपीयर होता है। अब प्लेंटिफ वाला साइड हमने देख ली। अब देखते हैं कि अगर डिफेंडेंट आया है, यानी कि ओनली डिफेंडेंट अपीयर हुआ है लेकिन प्लेंटिफ नहीं आया, उस सिचुएशन में कोर्ट सूट के साथ में क्या करेगी? तो उसके रिगार्डिंग रूल सेवन एंड इलेवन है। वो क्या कहता है कि जहां पर डिफेंडेंट अपीयर हुआ है, प्लेंटिफ नहीं आया, और जो डिफेंडेंट है वो प्लेंटिफ के जितने भी क्लेम हैं उनको एडमिट नहीं करता, चाहे वोली हो या चाहे पार्टली, यानी कि चाहे पूरा पूरा या आधा अधूरा, उनको एडमिट नहीं करता, तो उस सिचुएशन में कोर्ट है डिसमिसिंग द सूट का जो ऑर्डर है वो पास कर सकती है। बट रूल एट क्या कनेक्ट करता है कि अगर डिफेंडेंट है जो एडमिट कर देता है प्लेंटिफ्स के जित कोई क्लेम्स हैं उनको, या तो पूरा का पूरा क्लेम उसका उसने एडमिट कर लिया या फिर उसका कोई पार्ट है उसने एडमिट कर लिया डिफेंडेंट ने, तो उस सिचुएशन के अंदर कोर्ट है वो पास कर देगी एक डिक्री अगेंस्ट द डिफेंडेंट, उस डिफेंडेंट के खिलाफ। यानी कि जो मैटर उसने एडमिट किया है उस मैटर के regarding in favour of plaintiff एक डिक्री पास कर देगी, एंड जो पार्ट रह गया है उस बचे हुए रेस्ट ऑफ द क्लेम को यहाँ पर डिसमिस कर, डिसमिस ऑफ सूट का ऑर्डर है वो पास कर देगी। तो इस तरह से जो कोर्ट है प्लेंटिफ के ना अपीयर होने पर उस जो सूट है उसको डिसमिस भी कर सकती है, और इन केस जहाँ पर डिफेंडेंट ने कुछ क्लेम्स को एडमिट कर लिया तो उनके रिगार्डिंग में उन फेवर में एडमिट जो किए गए हैं उसके फेवर में यहाँ पर पास कर सकती है डिक्री, और जो रेस्ट ऑफ द क्लेम है उनको डिसमिस यहाँ पर कर सकती है उसके रिगार्डिंग उस सूट को। तो यहाँ पर एक नोट करने वाली बात क्या है कि ये जो रूल एट है वो अप्लाई कौन से केसेस पे होता है, उन केसेस में जहाँ पर प्लेंटिफ केवल एक है और वो एब्सेंट रहता है, और कहाँ पर, और जहाँ पर दो या दो से ज़्यादा प्लेंटिफ्स हैं और जहाँ और, और उस केस के अंदर जो जितने भी प्लेंटिफ्स हैं यानी कि all of them remain absent और सारे के सारे एब्सेंट रहते हैं, तो उन केसेस में यह रूल है वो अप्लाई होगा। और जहाँ पर मोर प्लेंटिफ्स है then one and one और मोर ऑफ देम अपीयर, उनमें से एक या एक से ज़्यादा अपीयर होते हैं तो रूल टेन अप्लाई होगा, यानी कि उस केस में रूल टेन अप्लाई होगा। फिर भी यहाँ पर प्लेंटिफ के जो सूट है उसको डिसमिस करना एक सीरियस मैटर है बिना उसे सुने, एंड ये जो कोर्स है वो अडॉप्ट नहीं किया जाना चाहिए कोर्ट के द्वारा अनलेस जब तक कि वो रियली सेटिस्फाइड नहीं होता कोर्ट की ऐसा करना जस्टिस के लिए रिक्वायर्ड है, तब तक है जो किसी भी सूट को वो डिसमिस बिना प्लेंटिफ को सुने नहीं करना चाहिए। बट लेकिन कोर्ट के पास यहाँ पर कोई भी पावर भी नहीं है किसी ऐसे सूट को डिसमिस करने के जिस केस के अंदर प्लेंटिफ है वो अपीयर नहीं होता बिकॉज ऑफ द डेथ, यानी कि ओइंग टू द डेथ वो अपीयर नहीं हो रहा, यानी कि वो उसकी डेथ हो चुकी है, तो उस केस के अंदर कोर्ट है उस सूट को डिसमिस नहीं करेगी। सूट एक बार डिसमिस होने के बाद में रूल नाइन क्या करता है, प्लेंटिफ को प्रिक्लूज करता है उसके बाद में एक फ्रेश सूट उसी सेम काज ऑफ एक्शन के ऊपर फाइल करने से। लेकिन यहाँ पर फिर भी वो अप्लाई कर सकता है उस ऑर्डर को सेट असाइड करने के लिए, यानी कि जो ऑर्डर ऑफ डिसमिसल है उसको सेट असाइड करने के लिए है जो वो व्यक्ति जो प्लेंटिफ है वो अप्लाई कर सकता है कोर्ट में। एंड अगर कोर्ट सेटिस्फाई होती है कि वहाँ पर एक सफिशिएंट कॉज था उसकी Non-appearance के लिए, तो कोर्ट उस ऑर्डर को यानी कि ऑर्डर ऑफ डिसमिसल को, अ, वो सेट असाइड कर सकता है और फर्दर प्रोसीडिंग के लिए एक डे फिक्स कर सकता है। तो यहाँ पर जो सफिशिएंट कॉज है उसकी Non-appearance के लिए वो किस आधार पर हम डिटरमाइन करेंगे, वो क्या है कि प्रत्येक केस के अंदर डिफरेंट डिफरेंट उस केस की सर्कमस्टेंसेज या फैक्ट्स के ऊपर डिपेंड करते हैं कि कौन क्या सफिशिएंट कॉजेज हैं और क्या नहीं है। इसके रिगार्डिंग जो कंस्ट्रक्शन है वो यहाँ पर लिबरल और जनरस है वो अडॉप्ट करनी चाहिए इस सिचुएशन के अंदर। जहाँ पर एक सिचुएशन क्या है कि जहाँ पर एक पार्टी के खिलाफ एक ऑर्डर है वो मेड किया जा चुका है, यानी कि ऑर्डर दिया जा चुका है डिसमिसल का, एंड वो है जो अपीयर होता है उसी सेम डे और प्रे करता है रिकॉलिंग के लिए उस ऑर्डर को, तो नॉर्मली ये क्या है कि उसकी जो प्रेयर है वो should be granted by the court.
वहीं पर यहाँ पर रूल नाइन टू क्या कहता है, सब रूल टू क्या कहता है, बिफोर सच ऑर्डर is पास, ऐसा ऑर्डर पास करने से पहले कोर्ट को यहाँ पर एक नोटिस है वो सर्व करना चाहिए अपोजिट पार्टी को। अब देखते हैं रूल इलेवन की बात करते हैं, जिसमें प्रोसीजर क्या दिया गया है, in case of non attendance of one or more more of several defendants, यानी कि सेवरल डिफेंडेंट्स है तो उस केस में एक या एक से ज़्यादा कोई नॉन अटेंडेंस है किसी डिफेंडेंट की, तो उस केस में प्रोसीजर क्या होगा। तो उस केस में जहाँ पर मोर डिफेंडेंट्स है देन वन, तो उस केस में एक वन या वन और मोर उनमें से कोई अगर आता है, अपीयर होता है, तो उस केस में तो सूट है वो सेल प्रोसीड होगा और कोर्ट क्या करेगा, एक ऐसा ऑर्डर कर देगा जो कि उसे फिट लगे with respect to the defendant, उन डिफेंडेंट के रिस्पेक्ट में जो कि वहां पर अपीयर नहीं हुए, कब, at the time of the pronouncing the judgment, judgment pronounce करने के टाइम उन डिफेंडेंट्स को ध्यान में रखा जाएगा जो कि अपीयर नहीं हुए, तो उसके रिगार्डिंग जो भी कोर्ट को ठीक लगे ऐसा ऑर्डर कोर्ट कर सकता है। अब यहाँ पे एक सिचुएशन और अराइज होती है, वो क्या है कि जहाँ पर सम्मन है वो सर्व नहीं होता डिफेंडेंट को, तो उस केस में क्या होगा, तो यहाँ पर एक फंडामेंटल रूल है लॉ ऑफ प्रोसीजर का कि जो पार्टी है उन्हें एक फेयर और रीजनेबल अपॉर्चुनिटी ज़रूर देनी चाहिए अपना जो भी केस है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए। जैसा कि हमने इस वीडियो के शुरू में भी देखा था एक जनरल प्रिंसिपल, जिसमें किसी भी प्रोसीडिंग को यहाँ पर उस पार्टी के खिलाफ नहीं शुरू किया जा सकता जो कि प्रेजेंट नहीं है। उसी के आधार पर यह है कि उसको एक, एक रीजनेबल और फेयर अपॉर्चुनिटी मिलना मस्ट है। तो यहाँ पर इस पर्पज़ के लिए उस लीगल प्रोसीडिंग के रिगार्डिंग, यानी कि उस डिफेंडेंट के खिलाफ एक लीगल प्रोसीडिंग है वो इनिशिएटेड हो चुकी है, तो उसके रिगार्डिंग एक नोटिस है उसे ज़रूर दिया जाना चाहिए। तो ये एक सर्विस ऑफ सम्मन क्या है कि डिफेंडेंट पे वो एक कंडीशन प्रेसिडेंट है टू ए फेयर ट्रायल, एक फेयर ट्रायल के लिए अगर कोई सम्मन्स डिफेंडेंट के पे सर्व नहीं होते और उसे एक रीजनेबल टाइम नहीं दिया जाता, स्पेशियल टाइम नहीं दिया जाता अपने आप को रिप्रेजेंट करने के लिए, अपने केस को वहाँ पर इफेक्टिवली रिप्रेजेंट करने के लिए, तो उस सिचुएशन में कोई भी जो डिक्री है उसके खिलाफ पास नहीं की जा सकती। अब यहाँ पर रूल टू ऑफ order nine का क्या कहता है कि एक सूट है उसको डिसमिस किया जा सकता है जहाँ पर एक सम्मन है वो सर्व्ड नहीं होता ऑन द प्लेंटिफ्स फेलियर के ऊपर। प्लेंटिफ का फेलियर किस तरह का है कि उस service of summons to the defendant के लिए उसने कॉस्ट है वो पे नहीं की, या फिर उसने प्लेंट की जो कॉपीज़ हैं वो प्रेजेंट नहीं की, उस तरह की किसी फेलियर के लिए, यानी कि वो प्लेंटिफ का फेलियर है, तो उस केस में यहाँ पर अगर सम्मन सर्व नहीं होता तो वहाँ पर सूट है वो मे बी डिसमिस्ड हो सकता है। एंड इन केस अगर ऐसा फेलियर प्लेंटिफ की तरफ से हो रहा है, उसके बावजूद भी अगर डिफेंडेंट अपीयर हो जाता है इन पर्सन या फिर अपने ऑथोराइज एजेंट के थ्रू उन फिक्स डेट डे के ऊपर, तो उस केस में यहाँ पर ऐसा ऑर्डर है जो डिसमिसल का ऑर्डर है वो पास नहीं किया जाएगा।
और प्लेंटिफ क्या है कि ऐसे डिसमिसल के ऑर्डर के बाद में एक फ्रेश फाइल सूट भी कर सकता है under rule two in respect of the same cause of action, और अप्लाई क्या कर सकता है उस डिसमिसल के जो ऑर्डर है उसको सेट असाइड करने के लिए। और अगर कोर्ट सेटिस्फाई होती है कि यहाँ पर एक सफिशिएंट कॉज है उस फेलियर के लिए, तो कोर्ट है वो उसके ऑर्डर को है वो सेल क्या करेगी, सेट असाइड करेगी उस डिसमिसल के ऑर्डर को और फिक्स कर देगी एक day for the proceeding with the trial, उस ट्रायल के साथ में प्रोसीडिंग के लिए। तो ये रूल फोर कहता है। तो हमने इस यहाँ पर देखा है कि रूल टू किस तरह से प्रोविजन प्रोवाइड करता है जब एक सम्मन है वो डिफेंडेंट पे सर्व नहीं होता। वहीं पर अगर हम रूल फाइव की बात करें तो वो क्या कहता है कि जहां पर एक प्लेंटिफ है वो फेल हो जाता है फ्रेश समन्स को अप्लाई करने में पर सेवन डेज के after the summons on a defendants या फिर वन ऑफ द डिफेंडेंट्स, यानी कि जहां पर दो या दो से ज़्यादा डिफेंडेंट्स हैं, इज रिटर्न्ड अनसर्व्ड, यानी कि कोई समन्स है वो अनसर्व्ड रिटर्न हो जाते हैं, तो उस सिचुएशन में अगर प्लेंटिफ फेल हो जाता है फ्रेश समन्स को अप्लाई करने में सेवन डे में, तो वहां पर कोर्ट है वो सूट को डिसमिस कर देगी अगेंस्ट द डिफेंडेंट या सच डिफेंडेंट्स, यानी कि वो डिफेंडेंट्स जिनके खिलाफ वो अनसर्व्ड आया है। बट अगर with in the time period, उस टाइम पीरियड के अंदर अगर प्लेंटिफ सेटिस्फाई कर देता है कोर्ट को क्या कि वो फेल्ड हुआ है in spite of his best effort, उसने सारे के सारे प्रयास कर लिया, अपना बेस्ट एफर्ट दे दिया है, किस लिए, टू डिस्कवर करने के लिए the residence of the defendant, जो कि एज जिसको जो सम्मन है अभी तक सर्व नहीं हुआ है। सेकंड क्या है कि ऐसा डिफेंडेंट है वो अवॉइड कर रहा है सर्विस ऑफ प्रोसेस की, या फिर थर्ड क्या है कि there is any other sufficient cause है for extension of time, time extension के लिए कोई अदर सफिशिएंट रीजन है, तो उस केस में कोर्ट है वो उस टाइम पीरियड को जितना कोर्ट को ठीक लगे उसको एक्सटेंड कर सकती है। अगर प्लेंटिफ का जो सूट है डिसमिस कर दिया जाता है by the court within the period of limitation time, limitation का जो पीरियड है उसके अंदर अंदर कोर्ट के द्वारा उसके सूट को है वो डिसमिस कर दिया जाता है, तो उस केस के अंदर है जो वो फ्रेश सूट फाइल कर सकता है उसी सेम कॉज ऑफ एक्शन के रिगार्डिंग। ये हमारा रूल फाइव कहता है। <clears throat> तो ये थे आज के provision regarding the appearance and non appearance of the party. अब बात आती है एक्स पार्टी डिक्री की, यानी कि एक्स पार्टी प्रोसीडिंग्स है डिफेंडेंट के खिलाफ किस तरह से होती है, किस तरह से एक्स पार्टी डिक्री को सेट असाइड किया जाता है, इसके रिगार्डिंग रेमेडीज के रिगार्डिंग जो प्रोविजंस हैं यानी कि रूल थर्टीन, उसको हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। आई होप कि आपको आज की वीडियो के अंदर जो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस किया गया है विद द डायग्राम अच्छे से समझ में आ गया होगा, और अगर आपको ये अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें ताकि उनके भी कोई डाउट्स हैं इसके रिगार्डिंग तो वो भी क्लियर हों, और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही और वीडियो पाने के लिए, और बेल आइकन दबाना मत भूलिए लेटेस्ट अपडेट के लिए। And thanks for watching, keep learning.